केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah शनिवार को बिहार के दौरे पर रहे। Mahagathbandhan के प्रति हर बार तल्ख तेवर दिखाने वाले शाह का अंदाज इस बार बदला हुआ था। आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी पर उनकी तलखी को तो दिखी, लेकिन नीतीश के प्रति उनका अंदाज अलहदा था। इसमें छींटाकशी कम और सलाह अधिक थी। पिछले कुछ महीने के अंदर Amit shah का शनिवार को छठा बिहार दौरा था। पिछली हर सभाओं में वे Nitish kumar के बारे में कहते थे कि उनके लिए NDA के दरवाजे बंद हो चुके हैं। आश्चर्यजनक ढंग से इस बार उनकी जुबान से यह बात नहीं निकली। Nitish kumar के NDA छोड़ने के बाद Amit shah जब जब बिहार आए, उन्होंने एक बात जरूर कही कि Nitish kumar के लिए NDA के दरवाजे सदैव के लिए बंद हो चुके हैं। वे आना भी चाहें तो NDA में उनके लिए जगह नहीं है। जी ट्वेंटी के आयोजन के बाद से स्थितियां बदली हुई दिख रही है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जी ट्वेंटी के आयोजन के अवसर पर रात्रि भोजन दिया था, जिसमें शामिल होने के लिए सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को राष्ट्रपति भवन से न्योता भेजा था। गैर भाजपा सरकार के कुछ मुख्यमंत्रियों ने भोजन में शामिल होने से परहेज किया, लेकिन Nitish kumar शामिल हुए। अरसे बाद यह पहला मौका था जब पीएम Narendra Modi से नीतीश का आमना सामना हुआ। न सिर्फ दोनों मिले, बल्कि जिस अंदाज में तस्वीरें सामने आई, उन्हें देखकर नीतीश के साथी सहयोगियों के कान जरूर खड़े हो गए होंगे। PM Modi और Nitish kumar सभी हंसते मुस्कुराते साथ दिखे तो कभी अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से सीएम Nitish kumar को पीएम Narendra Modi मिलाते नजर आए। उसके बाद से ही अटकलों का बाजार गर्म है। इसी बीच Amit shah बिहार आए तो उनकी जुबान से Nitish kumar के बारे में कड़वे शब्द नहीं निकले। Amit shah ने एक मड़के की बात कही। उन्होंने कहा कि बिहार में चुनाव जल्द होंगे। बिहार की मौजूदा सरकार का कार्यकाल 2025 में खत्म हो रहा है और अभी 2024 में होने वाले लोकसभा की सर्वत्र चर्चा है। ऐसे में बिहार के चुनाव की चर्चा छेड़ शाह ने कई अटकलों को जन्म दे दिया है। Nitish kumar भी कई मौकों पर कह चुके हैं कि बिहार में समय से पहले चुनाव हो सकते हैं। शाह और नीतीश के स्वर का मेल खाना महज संयोग माना जा सकता था, लेकिन संदेह इसलिए हो रहा है कि समय से पहले बिहार में चुनाव की बात पहली बार Amit shah की जुबान से निकली है। इससे उन अटकलों को बल मिलता है जिसमें नीतीश के घर वापसी की चर्चा इन दिनों बिहार में हो रही है। हालांकि नीतीश ने शाह के भाषण के बाद अपनी प्रतिक्रिया से ऐसी किसी संभावना पर पानी फेर दिया। शाह ने कहा था कि नीतीश और लालू की पार्टी का गठबंधन तेल पानी की तरह है, जिसका कभी मेल ही नहीं हो सकता। उल्टे पानी के गंदा होने के खतरे अधिक हैं।
यहाँ यह स्पष्ट कर दे कि नीतीश की पार्टी JDU को शाह ने पानी बताया तो Mahagathbandhan के दूसरे दलों को तेल की संज्ञा दी। नीतीश ने शाह के बारे में कहा कि उन्हें बिहार या देश के बारे में कुछ भी पता नहीं है, वे ऐसे ही अंड बंड बोलते रहते हैं। Amit shah पिछले छह महीनों में आधा दर्जन बार बिहार आ चुके हैं। हर बार उनके निशाने पर लालू और नीतीश का परिवार ही रहता है। इस बार भी उन्होंने दोनों पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि लालू अपने बेटों को बिहार का सीएम बनाना चाहते हैं, nitish kumar पीएम बनने का सपना देख रहे हैं। ऐसा करते समय उन्होंने जंगल राज की चर्चा की, लेकिन नीतीश की और कोई जम कमजोरी नहीं बताई। इसी क्रम में उन्होंने कहा कि JDU और आरजेडी कांग्रेस का गठजोड़ तेल पानी की तरह है, जो लाख कोशिशों के बाद भी एक नहीं हो सकते। ऐसा कर उन्होंने nitish kumar को क्लीन चिट दी तो आरजेडी को कटघरे में खड़ा किया। बिहार के सियासी गलियारे में पखवाड़े भर से यह चर्चा गर्म है कि बिहार में फिर कोई खिचड़ी पक रही है। नीतीश ने भी PM Modi को जन्मदिन की बधाई देकर उन अटकलों को हवा दे दी है। बात में अगर सच्चाई है तो यह समय पर उजागर हो ही जाएगी। दरअसल BJP बिहार में दमदार भरोसे का साथी तलाश रही है। अभी तक BJP के साथ उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी तो आ गए हैं, लेकिन नीतीश जैसे कद का कोई आदमी न भाजपा में है और न NDA के साथी दलों में। BJP ने अपने लिए लोकसभा की 40 से 30 सीटें रखने का फैसला किया है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि BJP अपने लिए 30 सीटें इसलिए रखना चाहती है कि देर सवेर अगर nitish kumar साथ आए तो उन्हें सीटों से संतुष्ट करने में कोई कठिनाई न हो। साल 2019 में नीतीश जब भाजपा के साथ थे तो उन्हें हिस्से में भाजपा के बराबर 17 सीटें मिली थी, जिनमें 16 पर JDU ने जीत भी दर्ज की थी। आपको हमारी कवर स्टोरी कैसी लगी, हमारा खबरों का विश्लेषण कैसा लगा, आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल bihartics को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप हमें Facebook, एक्स और Instagram पर भी फॉलो कर लें। धन्यवाद।